हेलो बच्चों, कैसे हो? सब बढ़िया, एकदम मजे में? तो मैं Chintan Desai आप सबका बहुत बहुत स्वागत करता हूं हमारी ये चैनल में। तो बच्चों आज हम स्टडी करने वाले हैं मैग्नेटिक फील्ड। अब तक हमने मैग्नेटिक फोर्स के बारे में सारी चर्चा कर ली है। मैग्नेटिक फोर्स को कैसे निकालते हैं, मैग्नेटिक फोर्स किसी एक मूविंग चार्ज के ऊपर कितना लग सकता है, मैग्नेटिक फोर्स किसी करंट कैरिंग कंडक्टर के ऊपर कितना लग सकता है, वो सारी चीजें हमने डिस्कस कर ली है। अभी हम आज डिस्कस करने वाले हैं, क्योंकि मैंने पहले ही बताया था कि पहले मैग्नेटिक फील्ड पढ़ना चाहिए, उसके बाद अगर पढ़ना है तो फोर्स पढ़ो। कहीं ना कहीं पहले किसका एग्जिस्टेंस होता है, मैग्नेटिक फील्ड का, उसके बाद फोर्स का एग्जिस्टेंस आता है, ठीक है। तो पहले मैग्नेटिक फील्ड पढ़ो, उसके बाद फोर्स। लेकिन यहाँ पे ऑर्डर थोड़ा उल्टा चल रहा है NCERT में, ठीक है। पहले फोर्स पढ़ाया जाता है, उसके बाद मैग्नेटिक फील्ड आता है, ठीक है। तो आज हम देखने वाले हैं कि भैया अब तक मैग्नेटिक फील्ड को बी से डिनोट किया, फोर्स जब भी निकालते हैं तो कहीं ना कहीं वो फोर्स मैग्नेटिक फील्ड के ऊपर डिपेंड करता है। तो कहीं ना कहीं हमने जो भी फॉर्मूला देखे, चाहे वो Q V B sine theta वाला देखा हो या फिर I D L cos theta sine theta वाला देखा हो, तो कोई भी फॉर्मूला देखा हो, हर एक फॉर्मूला में कहीं ना कहीं मैग्नेटिक फील्ड प्रेजेंट है वहां पे, ठीक है, मैग्नेटिक फील्ड प्रेजेंट है। अभी बात यह आती है कि तो फिर ये मैग्नेटिक फील्ड इंटेंसिटी कैसे निकालते हैं? एवरी टाइम मैग्नेटिक फील्ड आपको प्रोवाइड नहीं किया जाएगा, कई बार आपको उसको निकालना भी पड़ेगा, ठीक है। तो अगर मैं यहाँ पे ये सोचूं कि मुझे पहले तो मैग्नेटिक फील्ड निकालना है, तो मैग्नेटिक फील्ड मैं कैसे निकालूं, मेरे पास उसका भी कोई फॉर्मूला होना चाहिए, ठीक है। कि भाई मान लो कि मैंने एक करंट कैरिंग कंडक्टर लिया, लेट्स से ये करंट कैरिंग कंडक्टर है, और मुझे ना ये करंट कैरिंग कंडक्टर से यहां पे ध्यान से देखना, यहां पे कहीं पे ये डायरेक्शन में करंट का फ्लो है, ठीक है। मान लो कि ये डायरेक्शन में करंट का फ्लो हो रहा है, ठीक है। तो मुझे यहां पे किसी आर सेपरेशन पे मुझे ये वाले पॉइंट पी के ऊपर मुझे एक मैग्नेटिक फील्ड इंटेंसिटी कितनी होगी वो निकालनी है, ठीक है। तो मैं कैसे निकालूं, तो मैं कैसे निकालूं, I want the magnetic field intensity at point P which is at this R separation from the current carrying wire, ठीक है। आपको पता है कि एक करंट कैरिंग वायर है तो उसके सराउंडिंग में मैग्नेटिक फील्ड जनरेट होगा, ठीक है, उसके सराउंडिंग में मैग्नेटिक फील्ड जनरेट होगा, वो आपको पता है, ठीक है। तो अभी इंटेंसिटी कैसे निकालें, तो इंटेंसिटी निकालने के लिए हमें चाहिए एक फॉर्मूला, और वो फॉर्मूला किसने दिया था, तो Jean Biot and Felix Savart ने, ठीक है। उन दोनों ने एक्सपेरिमेंट किए थे around 1820, if I am not wrong, तो 1820 में उन्होंने ये रिलेशन यहां से निकाला था, उन्होंने एक्सपेरिमेंट करके ये रिलेशन निकाला था। अभी दो साइंटिस्ट थे तो उनको शॉर्ट में ये जो उन्होंने लो दोनों ने एक्सपेरिमेंट करके निकाला था, तो शॉर्ट में हम इसको बोलेंगे Biot सेवर्ट्स लॉ, ठीक है। इसको हम बोलेंगे Biot, Jean Biot and Felix Savart, ठीक है। इन इनके नाम के ऊपर से हम इसको Biot सेवर्ट्स लॉ के नाम से जानते हैं, ठीक है। तो ये Biot Savart Law, ये लो कब लगता है वो भी बहुत ही इंपॉर्टेंट पॉइंट है। उन्होंने जब एक्सपेरिमेंट किए थे ना, तो उनको यही पूछा गया था कि भाई करंट कैरिंग, एक स्टोरी सुना रहा हूं, ठीक है, वापस स्टोरी आ गई बीच में। तो उनको यही पूछा गया था भाई करंट कैरिंग वायर कितना मैग्नेटिक फील्ड दे सकता है, वो हमें जानना हो तो हम कैसे जाने।
ठीक है, करंट कैरिंग वायर की वजह से कितना फोर्स लग सकता है वो हमने निकाल लिया, लेकिन अगर मुझे वो मैग्नेटिक फील्ड इंटेंसिटी निकालनी है कोई पॉइंट के ऊपर तो मुझे एक फॉर्मूला चाहिए। तो उन्होंने एक्सपेरिमेंट किए और उन्होंने बताया कि भाई ये करंट कैरिंग कंडक्टर जो भी है ना, यहां पे करंट कैरिंग कंडक्टर का शेप ना थोड़ा टेढ़ा मेढ़ा है। हम ये करंट कैरिंग पूरा कंडक्टर कितना फोर्स लगा सकता है, सॉरी कितना मैग्नेटिक फील्ड इंटेंसिटी दे सकता है वो तो हम नहीं बता सकते, लेकिन हाँ इतना कर सकते हैं कि अगर मैं इसका छोटा सा सेक्शन अज्यूम कर लूं, ध्यान से सुनना, पूरे वायर की वजह से कितना आएगा I don't know. उन्होंने बताया कि पूरे वायर की वजह से कितना आएगा तो वो तो हम नहीं बता सकते, लेकिन भाई साहब हम इतना बता सकते हैं, एक्सपेरिमेंट जो हमने किया उसके ऊपर से इतना बता सकते हैं कि अगर ये, क्योंकि इसका शेप ना टेढ़ा मेढ़ा है, कहां पे कैसे टर्न हो रहा है हमें नहीं पता है, लेकिन हम इतना बता सकते हैं कि अगर कोई स्ट्रेट वायर, छोटा सा एक स्ट्रेट सेक्शन हो तो वो छोटा सा सेक्शन कितना फोर्स, मैग्नेटिक फील्ड इंड है, बार बार फोर्स ही बोल रहा हूं, अभी तक फोर्स चल रहा था इसलिए चलो, तो वो छोटा सा सेक्शन जिसको हम स्ट्रेट वायर या स्ट्रेट कंडक्टर मान सके, वो छोटा सा सेक्शन यहां पे कितना मैग्नेटिक फील्ड इंटेंसिटी दे सकते हैं वो हम बता सकते हैं, ठीक है। तो कहीं ना कहीं यहां पे मैग्नेटिक फील्ड इंटेंसिटी निकालने के लिए यहां पे एक एजम्पशन लिया गया कि यहां पे जो भी कंडक्टर की वजह से मैग्नेटिक फील्ड इंटेंसिटी आपको निकालनी है वो स्ट्रेट होना चाहिए, ठीक है, वो स्ट्रेट होना चाहिए, उसका कर्व नेचर नहीं दिखना चाहिए, ठीक है, तभी आप ये एक्सपेरिमेंट करके इसका सही से आंसर दे सकते हो, ठीक है। तो उन्होंने बताया कि भाई हम एक काम कर सकते हैं, हम क्या बता सकते हैं, हमने जो एक्सपेरिमेंट किया उसके ऊपर से भाई हम ये बता सकते हैं कि मान लो कि अगर इसका एक छोटा सा सेक्शन हम यहां पे अज्यूम कर ले, इतना, ठीक है, इतना छोटा सा सेक्शन हम, दिख रहा है क्या ग्रीन कलर की लाइन? हाँ नहीं दिख रही है, ओके ब्लू कलर ही ले लेता हूं, शायद दिख जाए। तो मान लो कि मैं यहां पे एक छोटा सा सेक्शन ले लेता हूं, इतना छोटा सेक्शन, ठीक है, ये वायर का। तो अभी ये छोटा सेक्शन तो मेरे लिए क्या है, एक स्ट्रेट लाइन के बराबर है, है कि नहीं? इसका कर्व नेचर, अगर आप छोटा सा एक भले ही कर्व नेचर वाला वायर हो, लेकिन आप उसका अगर छोटा सा सेक्शन लेते हो तो वो छोटा सेक्शन तो क्या अज्यूम किया जा सकता है, स्ट्रेट लाइन, ठीक है, तो वो तो स्ट्रेट मान सकते हैं, जी हाँ वो तो स्ट्रेट मान सकते हैं। तो कहीं ना कहीं यहां पे भी उन्होंने ऐसा अज्यूम किया कि मान लो कि मैंने एक छोटा सा यहां पे ये वायर का छोटा सा सेक्शन मैंने ले लिया, ठीक है, और उसकी लेंथ कितनी थी, तो छोटी लेंथ थी इसलिए मैं इसको दिखा रहा हूं डीएल से, कितनी लेंथ, डीएल, ठीक है। तो ये डीएल लेंथ का एक छोटा सा टुकड़ा हमने ले लिया। उन्होंने बताया कि अगर आप ये टुकड़े की वजह से, छोटा सा जो भी हिस्सा है, छोटा सा जो भी पोर्शन है, ये छोटे टुकड़े की वजह से अगर आपको ये पी पॉइंट के ऊपर मैग्नेटिक फील्ड इंटेंसिटी निकालनी है तो आप निकाल सकते हो, ठीक है। उन्होंने बताया कि हमने इसकी वजह से यहाँ पे जो भी फील्ड आ सकता है उसके लिए हमने एक्सपेरिमेंट किए और हमने कुछ यहाँ पे रिलेशन निकाला है, ठीक है, वो हम आपको देते हैं, ठीक है। फिर आप जानो, आपको अगर पूरा कंडक्टर का चाहिए तो आप एक काम करो, पूरे कंडक्टर को ऐसे छोटे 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 टुकड़ों में यहाँ पे डिवाइड कर दो और उनको, या फिर एक, हाँ, उनको डिवाइड कर दो और उनकी हर एक टुकड़े की वजह से आने वाला मैग्नेटिक फील्ड इंटेंसिटी निकालो, सबको जोड़ दो। या फिर ऐसा करो कि ये एक टुकड़ा है तो ये टुकड़ा की वजह से मैं, हम, हम लोगों ने, मतलब कि इन दोनों ने, ये महानुभावों ने, इन्होंने जो भी एक्सपेरिमेंट किया उन्होंने बताया कि भाई हम दोनों ने तो एक्सपेरिमेंट करके ये टुकड़ा कितना मैग्नेटिक फील्ड इंटेंसिटी दे सकता है वो हमने निकाले। अभी एक काम करो, या तो पूरे वायर को छोटे-छोटे टुकड़ों में डिवाइड कर दो और हर एक टुकड़ा कितना मैग्नेटिक फील्ड इंटेंसिटी देता है वो निकालो, सबको ऐड कर दो। या फिर एक काम करो कि इसकी वजह से आने वाली मैग्नेटिक फील्ड इंटेंसिटी को पूरी लेंथ के लिए इंटीग्रेट कर दो, बात खत्म, ठीक है। तो आपको टोटल ये करंट कैरिंग कंडक्टर की वजह से यहाँ पे आने वाला मैग्नेटिक फील्ड मिल सकता है, ठीक है। तो कहीं ना कहीं यहाँ पे मैग्नेटिक फील्ड इंटेंसिटी निकालने के लिए यहाँ पे एक छोटा सा टुकड़ा लेना पड़ा, क्योंकि ये छोटा सा टुकड़ा हम उसको स्ट्रेट मान सके। देखो यहाँ पे कर्व नेचर है, तो कर्व नेचर की वजह से एवरीवेयर अगर आप देखोगे ना तो डायरेक्शन चेंज हो रही है, ये लेंथ वेक्टर की डायरेक्शन चेंज हो रही है, ठीक है। तो ये डायरेक्शन एवरीवेयर चेंज हो रही है, तो हमें वहाँ पे एनालिसिस करने के लिए एक ऐसा टुकड़ा चाहिए कि जिसकी डायरेक्शन उतने टुकड़े के लिए चेंज ना हो, ठीक है। ये इत, यहाँ तक के लिए, इतने टुकड़े के लिए मुझे ये डायरेक्शन एक ही डायरेक्शन पॉइंट आउट करती दिखे। जैसे कि नीचे की देखा तो नीचे देखो यहाँ पे, यहाँ की डायरेक्शन अगर आप निकालोगे तो ये डायरेक्शन यहाँ पे चेंज हो गई, यहाँ पे देखोगे तो ये डायरेक्शन चेंज, मतलब कंटिन्यूअसली डायरेक्शन चेंज हो रहे हैं। तो हमने यहाँ पे ऐसा टुकड़ा पसंद किया कि जो कंटिन्यूअसली एक ही डायरेक्शन को पॉइंट आउट करता हो। ये बहुत ही जरूरी था, ये बहुत ही जरूरी था डायरेक्शन पॉइंट आउट करने के लिए, ये बहुत ही जरूरी था कि थ्रू आउट दिस स्मॉल टुकड़ा direction of this DL vector, length vector की डायरेक्शन चेंज नहीं होनी चाहिए, ठीक है। वो डायरेक्शन हमें कांस्टेंट दिखनी चाहिए, ठीक है। इसी तरह यहाँ पे एक टुकड़ा पसंद किया गया, जो यहाँ से ये पॉइंट जो भी जहाँ पे हमें मैग्नेटिक फील्ड इंटेंसिटी निकालनी है, that point is separated by R distance. ये जो टुकड़ा पसंद किया वहाँ से आर डिस्टेंस पे है। हमने एक चीज और यहाँ पे नोटिस की कि भैया यहाँ पे ये जो लेंथ वेक्टर है ना, देखो अभी ये मत बोलना कि सर ये लेंथ वेक्टर क्यों लिया जाता है। आपको पता है करंट कैरिंग कंडक्टर में हमने क्या माना था, वो भी जो फोर्स का फॉर्मूला बना था वहाँ पे भी हमने लेंथ को वेक्टर माना था, याद है ना, लेंथ को वेक्टर माना था, ठीक है। तो लेंथ को वेक्टर, यहाँ पे भी हम यही करेंगे कि लेंथ को वेक्टर मानेंगे, ठीक है। और क्यों वेक्टर होगा उसका रीजन भी मैंने बताया था कि यहाँ से करंट फ्लो कर रहा है तो अपोजिट डायरेक्शन में इलेक्ट्रॉन का फ्लो होगा, लेकिन अगर मैं पॉजिटिव चार्ज को देखूँगा, क्योंकि वहाँ पे भी फोर्स निकाला था तो किसको ध्यान में रख के निकाला था, पॉजिटिव चार्ज को ध्यान में रख के। तो कहीं ना कहीं जब भी पॉजिटिव चार्ज ये टुकड़े में से फ्लो करेगा तब कहीं ना कहीं वो एक डिस्प्लेसमेंट जैसा कुछ करेगा, यस ना, ये इसीलिए तो हमने ये छोटा सा टुकड़ा पसंद किया। Biot सावर्ट जी ने, मतलब दो है लेकिन हम इसको अभी Biot सावर्ट ही बोलेंगे। Biot सावर्ट जी ने मतलब दो व्यक्ति है लेकिन फिर भी एक ही बोलेंगे। अभी छोड़ो ना, उसके ऊपर फोकस क्यों करें, अभी यहाँ पे देखो ना, दो है, तीन है, चार है, जो भी है, वैसे दो है, लेकिन फिर भी हमारे लिए समझने के लिए हम ये समझ लेते हैं। उन्होंने बताया था कि भाई ये टुकड़ा जो भी पसंद करो वो स्ट्रेट लाइन वाला होना चाहिए, यस नो, मतलब कि जब भी यहाँ से कोई पॉजिटिव चार्ज फ्लो हुए तो वो पॉजिटिव चार्ज डिस्प्लेसमेंट करता नजर आना चाहिए, डायरेक्शन चेंज करता नजर नहीं आना चाहिए, तो ही आप ये हमने जो एनालिसिस किया है वो आप यहाँ पे ले सकते हो, ठीक है। तो इसीलिए यहाँ पे, क्योंकि अगर देखोगे तो ये स्ट्रेट लाइन है, तो अगर कोई पॉजिटिव चार्ज ये लेंथ को क्रॉस करेगा तो कहीं ना कहीं वो डिस्प्लेसमेंट करता नजर आएगा, मतलब कि एक ही डायरेक्शन में आगे बढ़ता नजर आएगा। तो इसीलिए हमने इसके लेंथ को वेक्टर के फॉर्म में लिया है, ठीक है, लेंथ को वेक्टर के फॉर्म में लिया। सोर्स क्या है मैग्नेटिक फील्ड का? मैग्नेटिक फील्ड का सोर्स क्या होता है? Moving charge. तो कहीं ना कहीं ये लेंथ को लेके क्या करना है भाई, उसमें से मूविंग चार्ज, चार्ज मूव होने चाहिए। चार्ज मूव करेंगे तो ही तो यहाँ पे मैग्नेटिक फील्ड जनरेट होगा, क्योंकि मैग्नेटिक फील्ड का कॉज क्या है? मूविंग चार्ज है। ये वायर मैंने ले लिया, लेकिन मान लो इसमें से करंट फ्लो ही नहीं करा तो ठुल्लू यहाँ पे मैग्नेटिक फील्ड जनरेट होगा, है कि नहीं? तो कहीं ना कहीं मूविंग चार्ज, चार्ज को मूव करवाना है, यस नो? तो मूविंग चार्ज होना चाहिए, और वो मूविंग चार्ज यहां से जब भी ये लेंथ में से क्रॉस करेगा ना, तब एक्चुअल में वो स्ट्रेट लाइन में, मतलब पर्टिकुलर एक डायरेक्शन में फ्लो होता नजर आएगा, यस नो? इसीलिए हम ये टुकड़े की लेंथ को वेक्टर मान लेंगे, ठीक है, इसको बोलेंगे लेंथ वेक्टर। क्लियर है? चलो, तो उन्होंने बताया, जब उन्होंने एक्सपेरिमेंट किया तब उन्होंने बताया कि भाई हम दोनों ने जो भी एक्सपेरिमेंट किए थे उसके ऊपर से हमने ये ये नतीजे निकाले। पहला तो ये देखा हमने एक्सपेरिमेंट के तौर पे, हमने ये देखा कि भाई ये जो मैग्नेटिक फील्ड मान लो यहाँ पे जो जनरेट होगा, क्योंकि अभी तो स्मॉल टुकड़ा है ना, छोटा सा टुकड़ा है, तो छोटे से टुकड़े की वजह से यहाँ पे जो मैग्नेटिक फील्ड आएगा अज्यूम कर लेते हैं वो भी छोटा आएगा, ये सुनो, छोटा छोटा टुकड़ा कितना मैग्नेटिक फील्ड दे सकता है, छोटा है कि नहीं, छोटा टुकड़ा छोटा मैग्नेटिक फील्ड देगा। तो उन्होंने बताया कि भाई जो भी मैग्नेटिक फील्ड हमने निकाला वो मैग्नेटिक फील्ड का मैग्नीट्यूड, यहां पे मैग्नीट्यूड बोलेंगे, ठीक है, वो मैग्नीट्यूड ना, वो मैग, क्योंकि आपको पता है मैग्नेटिक फील्ड एक डायरेक्शनल वेक्टर है, ठीक है, तो हम यहां पे मैग्नीट्यूड के फॉर्म में बात करेंगे। ये मैंने नहीं बोला, Biot जी एंड Savart जी ने बोला था। उन्होंने बताया कि हमने जब एक्सपेरिमेंट किया तो हमने देखा कि ये जो मैग्नेटिक फील्ड यहाँ पे छोटे टुकड़े की वजह से छोटा मैग्नेटिक फील्ड आ रहा था, वो सीधा लेंथ वेक्टर के प्रपोर्शनल था, वो सीधा लेंथ वेक्टर के प्रपोर्शनल था, ठीक है। मतलब कि अगर आप लेंथ बढ़ाते थे तो मैग्नेटिक फील्ड इंटेंसिटी भी बढ़ती थी, अगर आप लेंथ को कम करते थे, छोटा, इससे और छोटा टुकड़ा आप यहां पे पसंद करते थे, तो उन्होंने अपने एक्सपेरिमेंट में देखा कि तब ये यहां पे आने वाला छोटा सा मैग्नेटिक फील्ड भी कम हो रहा था, उसका मैग्नीट्यूड कम हो रहा था। तो कहीं ना कहीं उन्होंने बताया कि भाई ये लेंथ के सीधे प्रोपोर्शनल था। यस और नो? ये उन्होंने एक्सपेरिमेंट करके दिया। जैसे कूलम जी ने बताया था ना कि फोर्स जो भी लगता था वो दोनों चार्ज के मल्टीप्लिकेशन के सीधे प्रोपोर्शनल था। अगर किसी एक का मैग्नीट्यूड बढ़ाते थे तो फोर्स बढ़ता था, अगर दोनों का मैग्नीट्यूड बढ़ा तो और बढ़ जाता था, अगर एक का मैग्नीट्यूड बढ़ाते थे उतना ही दूसरे का कम करते थे तो यहाँ पे क्या होता था, फोर्स में कोई फर्क नहीं आता था। मतलब कि उन्होंने वहां पे यही एक्सपेरिमेंट किया था। ये सारी ये प्रोपोर्शनलिटी से ही तो एक फॉर्मूला बनता है, ठीक है। तो इन्होंने एक्सपेरिमेंट किया, इन दोनों जी ने एक्सपेरिमेंट किए और उन्होंने पहला रिजल्ट ये निकाला कि जो भी मैग्नेटिक फील्ड आ रहा था it is proportional to length vector, ठीक है। लेंथ अगर बढ़ी तो मैग्नेटिक फील्ड की इंटेंसिटी भी बढ़ती थी, लेंथ अगर कम हुई तो मैग्नेटिक फील्ड इंटेंसिटी भी कम हो रही थी, ठीक है। किसकी वजह से? छोटे टुकड़े की वजह। अभी तो पूरा वायर तो देखा ही नहीं है, ठीक है, वो तो हमें करना है, वो तो हमें उसको इंटीग्रेट करना पड़ेगा। उन्होंने तो सिर्फ छोटे टुकड़े की वजह से जो आएगा वही बताया था, ठीक है। फिर उन्होंने बोला कि अगर आपको पूरे कंडक्टिंग वायर की वजह से चाहिए तो इंटीग्रेट कर लो ना, तो, तो, तो आप इंटीग्रेट कर लो, हम तो सिर्फ इतना ही रिलेशन देंगे। अगर पूरे वायर की वजह से चाहिए तो इंटीग्रेट कर लो आप, ठीक है, वो आपको करना है, सही है। चलो, तो ये पहला इन्होंने ऑब्जर्वेशन देखा। दूसरा ऑब्जर्वेशन क्या देखा? तो दूसरा ऑब्जर्वेशन ये देखा कि भाई जो करंट यहां से फ्लो कर रहा है, फिर उन्होंने क्या किया, टुकड़ा इतना ही रखा, टुकड़े को कांस्टेंट रखा, ये जो छोटा टुकड़ा, जो छोटा सेक्शन उन्होंने लिया था, अज्यूम किया था कंसिडरेशन में, उसको इतना ही रखा, उसके लेंथ में कोई वेरिएशन नहीं किया, और यहां से करंट को बढ़ाया। करंट को बढ़ाना कोई इतनी बड़ी बात तो है नहीं ना, ये करंट कैरिंग कंडक्टर है, कहीं ना कहीं यहाँ पे सर्किट कनेक्टेड होगी, ठीक है, तो आप वहां से रेजिस्टेंस की वैल्यू वेरी करो या फिर आप पोटेंशियल बढ़ा दो, ठीक है। तो दोनों तरीके से आप करंट को तो इंक्रीज कर सकते हो। अभी देखो जितना करंट यहां से फ्लो कर रहा है, जितना एंटर करेगा, अकॉर्डिंग टू द केसीएल क्या होता है, केसीएल कोई भी नोड में जितना करंट एंटर करता है उतना ही बाहर आता है। ये कौन सा नोड बनेगा, अगर मैं इसको नोड की तरह देखूं, एक्चुअल में ये सेक्शन बहुत ही छोटा होता है, ठीक है, बहुत ही छोटा सेक्शन होता है। हमने ये आपको देख सको, आप इसको आसानी से देख सको, इसलिए इतना बड़ा जूम करके ड्रॉ किया, बाकी वो बहुत ही छोटा होता है। दिख रहा है क्या क्लियरली? हाँ जी, तो वो होता है रियलिटी में बहुत ही छोटा, ठीक है। चलो, तो यहां पे मान लो कि एक नोड है, एक छोटा सा है, एकदम छोटा सा एक पॉइंट की तरह मान लो इसको, ठीक है, ये जो हिस्सा है वो पॉइंट की तरह मान लो। तो जितना करंट एंटर करेगा उतना ही करंट बाहर निकलेगा। अभी मान लो कि मैंने पूरे करंट कैरिंग कंडक्टर में मैंने करंट की वैल्यू इंक्रीज कर दी, आई की वैल्यू इंक्रीज कर दी, तो ये लेंथ में जितना एंटर करेगा, ठीक है, उतना ही बाहर निकलेगा, यस और नो। तो कहीं ना कहीं ऐसा तो होगा नहीं कि यहां से थोड़ा सा करंट गायब हो गया, एंटर हुआ कुछ और बाहर निकला उससे कम, ऐसा तो नहीं हो सकता ना, ऐसा तो पॉसिबल नहीं होगा। तो कहने का मतलब यह है कि अगर आप पूरी सर्किट में अगर करंट इंक्रीज करते हो तो कहीं ना कहीं ये लेंथ को क्रॉस करने वाला करंट भी इंक्रीज होगा, यस और नो, वो करंट भी इंक्रीज होगा। तो उन्होंने देखा कि जब भी हम करंट को इंक्रीज कर रहे थे, जब भी हमने यहां से रेजिस्टेंस को वेरी किया या फिर पोटेंशियल को वेरी किया और करंट को इंक्रीज किया, तब हमने देखा, हमने क्या पाया, हमने ये पाया कि भाई ये जो मैग्नेटिक फील्ड इंटेंसिटी है ना, it is Directly proportional to current also. ये दूसरा इनका ऑब्जर्वेशन निकला, ठीक है। जब भी करंट को इंक्रीज करते थे, लेंथ उतनी ही फोकस में रखते थे, तो ये लेंथ को क्रॉस करने वाला करंट भी इंक्रीज होता था। और हो सकता है ना, बात सही है, हो सकता है नहीं, वही होता है, क्योंकि इसको नोड मान लो तो जितना एंटर करेगा उतना बाहर भी तो निकलेगा अकॉर्डिंग टू दी केसीएल। तो बात तो सही है। पूरी सर्किट में अगर करंट को इंक्रीज किया तो इसका मतलब कि ये लेंथ को क्रॉस करने वाला करंट भी इंक्रीज होगा। और जब करंट इंक्रीज हुआ तब उन्होंने देखा कि ये मैग्नेटिक फील्ड इंटेंसिटी भी इंक्रीज हो रही थी। यस और नो? जैसे ही उन्होंने करंट को डिक्रीज किया तो मैग्नेटिक फील्ड इंटेंसिटी भी डिक्रीज हो रही थी। तो दूसरी प्रोपोर्शनलिटी ये आई, ठीक है। तीसरी प्रोपोर्शनलिटी ध्यान से देखो, जैसे वहां पे कूलम जी ने बताया था, कूलम जी ने क्या बताया था? कूलम जी ने बताया था कि भाई जैसे जैसे दो चार्ज के बीच का डिस्टेंस आप इंक्रीज करते जाते हो वैसे वैसे वहां पे फोर्स जो भी था वो डिक्रीज कर रहा था, ठीक है। वहां पे इंटेंसिटी के फॉर्म में थे, कूलम जी ने तो फोर्स का फॉर्मूला दिया था ना, लेकिन उसके ऊपर से इंटेंसिटी की बात करें तो वहां पे इंटेंसिटी भी क्या होती थी, डिक्रीज होती थी। कैसे? इंटेंसिटी स्क्वायर से इनवर्सली प्रोपोर्शनल होती थी। तो यहां पे भी उन्होंने यही एक्सपेरिमेंट किया। अभी यहां पे पी पॉइंट यहां पे अज्यूम किया, फिर इन्होंने वही पी पॉइंट को शिफ्ट करके यहां पे अज्यूम किया और ये डिस्टेंस बढ़ा दिया, और उन्होंने ऑब्जर्वेशन लिया कि भाई क्या हो रहा है। जैसे ही यहां पे मिल रहा था उससे यहां पे उन्होंने जब भी मैग्नेटिक फील्ड इंटेंसिटी निकाली, ऐसे वाले कोई पॉइंट के ऊपर निकाली, तो उन्होंने देखा कि यहां से ये इंटेंसिटी कम आई, यहां से ये इंटेंसिटी कम आई। जैसे ही डिस्टेंस उन्होंने कम किया तो वहां पे इंटेंसिटी इससे ज्यादा मिली। इसका मतलब यह हुआ कि कहीं ना कहीं उन्होंने ये देखा कि जैसे जैसे डिस्टेंस बढ़ा रहे थे वैसे वैसे इंटेंसिटी कम हो रही थी, जैसे जैसे ये सेपरेशन कम कर रहे थे इंटेंसिटी इंक्रीज हो रही थी। जब भी उन्होंने एक्सपेरिमेंट किए, रीडिंग्स लिए, ऑब्जर्वेशंस लिए, उसके बाद उन्होंने बताया कि परफेक्ट रिलेशन क्या है, तो उन्होंने बताया कि ये जो मैग्नेटिक फील्ड इंटेंसिटी है वो इलेक्ट्रोस्टैटिक फील्ड की तरह यहां पे भी आर स्क्वायर के सीधे प्रपोज, सॉरी इनवर्सली प्रोपोर्शनल है, ठीक है, one upon R, R square के सीधे प्रोपोर्शनल है। तो ये उन्होंने एक्सपेरिमेंट किए, उन्होंने ऑब्जर्वेशन लिए और फिर उन्होंने फाइनली ये बताया कि भाई जो भी हमने रीडिंग निकाले ना उनमें हमें ये चीज मिली कि भाई magnetic field intensity one upon R square के सीधे प्रोपोर्शनल है, मतलब कि आर स्क्वायर के इनवर्सली प्रोपोर्शनल है। तो अगर आप डिस्टेंस को डबल करोगे तो इंटेंसिटी फोर्थ टाइम घट जाएगी, ठीक है। अगर आप डिस्टेंस को आधा करोगे तो इंटेंसिटी डबल हो जाएगी, सॉरी फोर्थ, फोर टाइम्स हो जाएगी, ठीक है। तो इसको हाफ करोगे डिस्टेंस को, डिस्टेंस को यहां से हाफ करोगे तो इंटेंसिटी फोर टाइम्स हो जाएगी, ठीक है। तो ये उन्होंने नतीजा निकाला, तो ये होगा तीसरा ऑब्जर्वेशन इनका, ठीक है। पहला ऑब्जर्वेशन, दूसरा ऑब्जर्वेशन, तीसरा ऑब्जर्वेशन। आगे बढ़े, उन्होंने देखा क्या इतनी ही प्रोपोर्शनलिटी है, क्या इतनी ही प्रोपोर्शनलिटी है, यहां तक ही प्रोपोर्शनलिटी आती है? नहीं। उन्होंने और एक चीज भी यहां पे नोटिस की। अगर आपने नोटिस किया होगा तो मैग्नेटिक फील्ड में मैग्नेटिक फील्ड में यहाँ पे एंगल की डिपेंडेंसी भी आती है। अगर नहीं पता है तो फोर्स का रिलेटेड जो भी हमने फॉर्मूला डिराइव किया था, due force on the magnetic force on the moving charge, magnetic force on the current carrying conductor, उनके केस में अगर आपने फॉर्मूला देखा होगा तो एक डिपेंडेंसी और आती है, that is of angle, that is of angle, जो वहां पे इलेक्ट्रोस्टैटिक फील्ड में नहीं थी, इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स में भी नहीं थी, ठीक है। एंगल के ऊपर डिपेंडेंसी वहां पे नहीं थी, लेकिन मैग्नेटिक फील्ड की जब भी बात आती है, मैग्नेटिक फोर्स की जब भी बात आती है, तो हमेशा ध्यान में रखो कि यहाँ पे एंगल के ऊपर भी डिपेंडेंसी आ जाएगी, अपने आप एंगल के ऊपर डिपेंडेंसी चली आएगी, ठीक है। तो यहाँ पे उन्होंने देखा कि ये जो पॉइंट लिया था ना, उन्होंने जब ये पॉइंट पी पसंद, पसंद किया था, तब उन्होंने देखा तब एंगल कुछ और था, उन्होंने वो एंगल चेंज किया, वो पॉइंट को ना एंगल पे शिफ्ट करना स्टार्ट किया, एंगल पे शिफ्ट करना स्टार्ट किया। अभी एंगल कितना है, थीटा है, मान लो कि अभी एंगल थीटा है। उन्होंने यही पॉइंट को एंगल पे शिफ्ट करके देखना स्टार्ट किया कि यही टुकड़ा यहां पे कितना, जैसे यहां पे कितना, यहां पे कितना, यहां पे कितना, तो एंगल को शिफ्ट करते गए तो उन्होंने देखा कि यार एंगल के भी प्रोपोर्शनल है ये फील्ड इंटेंसिटी, ये फील्ड इंटेंसिटी एंगल के भी प्रोपोर्शनल है। कौन से एंगल के? साइन थीटा के प्रोपोर्शनल। टू बी स्पेसिफिक बोलूं तो यहां पे उन्होंने एक्सपेरिमेंट करके ये बताया कि ये मैग्नेटिक फील्ड इंटेंसिटी है ना, मैग्नेटिक फील्ड इंटेंसिटी वो कहीं ना कहीं साइन थीटा के सीधे प्रोपोर्शनल है, सीधे प्रोपोर्शनल है, ठीक है। ये मैंने नहीं बताया, दोनों महानुभावों ने बताया एक्सपेरिमेंट करके, ठीक है। छोटे से सेक्शन की वजह से उन्होंने सारे एक्सपेरिमेंट के अभी एंगल चेंज करते गए तो देखते गए कि भाई जैसे जैसे साइन थीटा की वैल्यू, एंगल नहीं, एंगल सीधा थीटा नहीं, साइन थीटा बोलो, यहां पे क्या बोलो, साइन थीटा। जैसे जैसे साइन थीटा की वैल्यू इंक्रीज हो रही थी, जैसे जैसे एंगल यहां पे 90 के नजदीक जा रहा था, एंगल यहां से ऐसे जाओगे तो कम होगा, ठीक है, ऐसे आगे बढ़ाओगे तो एंगल 90 डिग्री तक, जीरो से लेकर 90 डिग्री तक इंक्रीज होगा, यस और नो। तो उन्होंने देखा कि जैसे जैसे साइन थीटा की वैल्यू बढ़ती थी, मतलब कि थीटा जीरो से 90 तक इंक्रीज हो रहा था, तब मैग्नेटिक फील्ड इंटेंसिटी इंक्रीज कर रही थी। जैसे थीटा डिक्रीज हो रहा था, मतलब कि साइन थीटा की वैल्यू डिक्रीज हो रही थी, ये इंटेंसिटी भी कम हो रही थी, ठीक है। तो इन्होंने ये चार प्रोपोर्शनलिटी देखी और कहीं ना कहीं बस यही चार प्रोपोर्शनलिटी है जो Biot सावर्ट का रूल बन गई, Biot सावर्ट का नियम बन गई, ठीक है, जो हमें अभी याद रखना है एवरीवेयर। जहां जहां पे मैग्नेटिक फील्ड इंटेंसिटी निकालने की बात आएगी तो कौन सा लॉ लगेगा, Biot Savart's Law, ठीक है, यहीं से हम इंटेंसिटी निकाल पाएंगे, ठीक है। तो ये चार प्रोपोर्शनलिटी इन्होंने देखी, चार प्रोपोर्शनलिटी इनके दिमाग में आई, ठीक है। उन्होंने देखा कि हाँ ये चार प्रोपोर्शनलिटी है, तो अगर ये चारों प्रोपोर्शनलिटी को अगर हम एक साथ जोड़ दें तो मैं इसको कंबाइनली ये बोल सकता हूं कि ये मैग्नेटिक फील्ड इंटेंसिटी का मैग्नीट्यूड सीधा प्रोपोर्शनल है I D L sine theta के मल्टीप्लिकेशन से एंड इनवर्सली प्रोपोर्शनल है आर स्क्वायर से। तो कहीं ना कहीं ये लॉ बन गया कुछ ऐसा कि magnitude of dB vector is directly proportional to I dl sin theta upon r square, ठीक है। अभी बात वही आती है कि यहाँ पे प्रोपोर्शनलिटी को कैसे निकाले, क्योंकि वहां पे भी अगर देखा होगा तो इलेक्ट्रिक फील्ड है proportional to yes Q upon R square. कहीं ना कहीं यही प्रोपोर्शनलिटी को निकालने के लिए हमने क्या अज्यूम किया था, one upon four pi epsilon zero. This is the constant, this is the constant, ठीक है। तो हमने ये प्रोपोर्शनलिटी को निकालने के लिए वहां पे भी एक कांस्टेंट अज्यूम किया था, सिमिलरली यहां पे भी हम एक कांस्टेंट अज्यूम करेंगे, ठीक है। और वो कांस्टेंट क्या होगा, ध्यान से देखो, यहां पे क्या अज्यूम किया था, one upon four pi epsilon zero, यहां पे थोड़ा चेंज होगा, वो कांस्टेंट क्या होगा, यहां पे थोड़ा चेंज होगा, क्या देखो ध्यान से। तो उन्होंने यही कांस्टेंट को निकालने के लिए उन्होंने एक कांस्टेंट, सॉरी ये प्रोपोर्शनलिटी को निकालने के लिए उन्होंने एक कांस्टेंट अज्यूम किया जो बना mu zero upon four pi, ठीक है। यहां पे क्या कांस्टेंट अज्यूम किया, वहां पे one upon four pi epsilon zero assume किया था, यहां पे mu zero upon four pi, ठीक है। ये म्यू जीरो है क्या, वो आगे जैसे जैसे जाएंगे तब आपको समझ में आएगा। अब, अब तक के लिए, अब के लिए इतना समझ लो कि ये म्यू जीरो जो भी है, ये म्यू जीरो को एब्सोल्यूट परमिएबिलिटी ऑफ वैक्यूम या फिर फ्री स्पेस, जीरो लगा है ना तो इसका मतलब होता है वैक्यूम या फिर फ्री स्पेस, ठीक है। तो ये क्या है, absolute permeability, absolute permeability of this free space, ठीक है। तो वो सारी चीजें लिखते हैं, लिखते हैं, वो एक्चुअल में है क्या वो आपको आगे जाके समझ में आएगा, ठीक है। It is just material dependent, sorry medium dependent, ठीक है। आपको पता है इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स की बात करेंगे तो वो बीच में जो भी मीडिया है, मीडियम जो भी है, उसके ऊपर डिपेंड करता है, ठीक है। ये, ये जो परमिटिविटी होती है ना, परमिटिविटी में शायद पढ़े होंगे, परमिएबिलिटी पढ़ने वाले हैं, ठीक है, तो उसको तब समझ में आएगा। लेकिन परमिटिविटी की अगर मैं बात करूं तो वो क्या दिखाती है, वो क्या दिखाती है, वो मीडियम जो भी है वो इंटेंसिटी को फ्लो करने में, ठीक है। हमने बताया था ना ग्रेविटेशनल फील्ड है तो ग्रेविटेशनल फील्ड कहां तक जा सकता है। अगर मैं बोलूं कि अर्थ का ग्रेविटेशनल फील्ड कहां तक जा सकता है, आपको क्या लगता है पूरे ब्रह्मांड में फैला हुआ है, कहां तक जाता है भाई? एक लिमिट आती है, बीच का जो मीडियम है ना, जो इंटेंसिटी को वहां तक पहुंचाता है, ठीक है, वो मीडियम यहां पे कहीं ना कहीं उसको रेजिस्ट करता है, उसकी इंटेंसिटी को, ठीक है। मैं हमेशा बोलता हूं कि पहले फील्ड इंटेंसिटी आती है, उसके बाद फोर्स लगता है। एग्जिस्टेंस किसका है, कहीं पे भी फील्ड इंटेंसिटी का है। मान लो कि आपके घर में एक मैग्नेट है, एक नहीं दो मैग्नेट है, एक मैग्नेट को आपने पहले रूम में लगाया, दूसरा मैग्नेट आपने दूसरे रूम में लगाया, बीच में बहुत बड़ी दीवार है। अभी सोचोगे कि दोनों के बीच में फोर्स लग जाए तो पॉसिबल नहीं होगा, क्योंकि बीच का जो मीडियम है ना वो रेजिस्ट करेगा उनको, ठीक है। उनकी जो इंटेंसिटी होती है ना उसको फैलने ही नहीं देता।
ठीक है, वो वाले रूम का मैग्नेट है, उसकी जो इंटेंसिटी निकली, मैग्नेटिक फील्ड इंटेंसिटी निकली, उसको ये दीवार रोक लेगी, वो उसको आगे ही नहीं बढ़ने देती। और आपको पता है उसका फील्ड कहां तक जाता है, एक मैग्नेट को आपने अपने रूम में लगाया है और आपके किलोमीटर दूर जाके ऐसा सोचो कि मेरा घर का मैग्नेट ये इसके ऊपर अट्रैक्शनल फोर्स लगाए, पॉसिबल नहीं होगा, है कि नहीं? पॉसिबल नहीं होगा। कहीं ना कहीं बीच का जो मीडियम है वो रेजिस्ट करता है। तो मीडियम कितना रेजिस्ट कर सकता है किसी इंटेंसिटी को फैलने में, उसी को तो बोला जाता है परमिटिविटी। वहां पे, यहां पे भी आएगी, वो क्या होगी? परमिएबिलिटी। वहां पे क्या पढ़े थे? परमिटिविटी। इसीलिए मीडियम जब चेंज होता था, जब जब मीडियम चेंज होता, शायद आपने कॉम्पिटिटिव में वो वाले क्वेश्चन भी सॉल्व किए होंगे, बीच में अगर एक स्लैब रख दिया, के डायइलेक्ट्रिक कांस्टेंट वाला स्लैब रख दिया जाए तो फोर्स में क्या फर्क आता है, पूरा मीडियम दोनों के बीच का सेपरेशन किसी मटेरियल से भर दिया जाए के डायइलेक्ट्रिक कांस्टेंट तो कितना फोर्स कम होता है, वो सारी चीजें आपने वहां पे पढ़ी होगी, ठीक है। हमने कैपेसिटर में भी तो देखा था, बीच में अगर मटेरियल फेड कर दिया जाए, डायइलेक्ट्रिक मटेरियल फेड कर दिया जाए तो इंटेंसिटी कितनी ट्रांसफर होगी, यस नो। तो सारी चीजें कहीं ना कहीं इसी के ऊपर तो डिपेंडेंट है, मीडियम के ऊपर। इंटेंसिटी फैलने में मीडियम बहुत ही बड़ा रोल प्ले करता है। मीडियम आप उसको बोलो कितना रेजिस्ट करता है, या फिर उसको उल्टा बोलो कि कितना अलाउ करता है, ठीक है, दोनों चीजें सेम है। रेजिस्ट करना, नेगेटिव नेचर क्या है? रेजिस्ट करना, ठीक है। इंटेंसिटी आ रही है लेकिन ये मीडियम रेजिस्ट करता है, उसमें से कुछ ही कुछ उसकी इंटेंसिटी को कम करता जाते हैं, वो मीडियम में से पास होता है, इंटेंसिटी कम होती जाती है, कम होती है, कम होती है, कम होती जाती है, ठीक है। इसे कोई भी सिग्नल है भाई, कोई भी सिग्नल है, कोई भी सिग्नल को भी आप ट्रांसमिट करोगे, जैसे कि मेरा वॉइस सिग्नल है, कहां तक वॉइस आएगा, कहां तक सर? हमारे तक तो आ रहा है भाई, वो रिकॉर्ड होके आ रहा है, ठीक है। लेकिन अगर मैं यहां से मेरे घर में बैठा हूं बोलूं और आपको वहां पे अपने घर में सुनाई दे, ये तो पॉसिबल नहीं होगा ना। कहीं ना कहीं बीच का जो मीडियम है वो मेरी ये सिग्नल की एनर्जी को कम करता जाता है, तो धीरे धीरे मेरा सिग्नल वीक होता जाता है। वो ज्यादा से ज्यादा किलोमीटर, अगर मैं चिल्लाऊं जोर से और खुला आसमान है, खुला एटमॉस्फेयर है, तो शायद ज्यादा से ज्यादा किलोमीटर तक मुझे सुनाई देगा, यस और नो, उससे ज्यादा नहीं, किलोमीटर भी बहुत ज्यादा बोला, ठीक है, इतना जोर से तो मैं चिल्ला नहीं सकता, लेकिन फिर भी आप समझ सकते हो। तो कोई भी मीडियम कितना रेजिस्ट करता है किसी इंटेंसिटी को फैलने में, उसी को तो परमिटिविटी से वहां पे डिनोट करते थे, ठीक है। उसी तरह यहां पे मैग्नेटिक फील्ड कितना, वो मीडियम मैग्नेटिक फील्ड को कितना रेजिस्ट करेगा फैलने में, उसी को बोला जाए, उसी को मेजर करने का जो एक हमारे पास नंबर है, दैट इज कॉल्ड परमिएबिलिटी, ठीक है। कि भाई ये मीडियम है ना, वो मैग्नेटिक फील्ड को इतना रेजिस्ट करेगा, वो अपना इतना रेजिस्टेंस दिखाएगा मैग्नेटिक फील्ड को ट्रांसफर करने में। और कहीं ना कहीं ये मटेरियल बहुत ही जरूरी, मटेरियल नहीं मीडियम बहुत ही जरूरी है, क्योंकि इंटेंसिटी को तो फैलना है ना, इंटेंसिटी फैलती फैलती जाएगी, फैलती जाएगी, तभी तो फोर्स में कन्वर्ट होगी। बीच में अगर ऐसा पार्टिकल आए कि जिसके ऊपर मैग्नेटिक फोर्स लग सकता है, तो कहीं ना कहीं इन दोनों के बीच में ये क्या होगा, इन दोनों के वहां तक इंटेंसिटी है तो फोर्स लगेगा ना, वहां पे वहां तक इंटेंसिटी पहुंची तो फोर्स लगेगा ना। मान लो कि बीच का जो मीडियम है उसका रेजिस्टेंस पावर मैक्सिमम है, वो वहां तक फैलने ही नहीं देता, तो कैसे मैं फोर्स मान लूं, फोर्स नहीं लगेगा, समझ रहे हो। तो इसीलिए वो मीडियम कितना, कितना सपोर्ट बोलो या फिर कितना रेजिस्ट बोलो, ठीक है। अगर पॉजिटिविटी देखोगे तो सपोर्ट, वो मीडियम कितना सपोर्ट करता है इंटेंसिटी को फैलने में, और नेगेटिवली उसको देखोगे तो वो कितना रेजिस्ट करता है वो इंटेंसिटी को फैलने में, उसका जो मेजरमेंट होता है उसी को तो बोलते हैं परमिएबिलिटी, ठीक है। सिंपल लैंग्वेज में समझाए कि रेजिस्टेंस जो भी होता है, मीडियम कितना रेजिस्ट करता है इंटेंसिटी को फैलने, उसी को परमिएबिलिटी बोलेंगे। बाकी जो डिटेल में होगा ना वो आप चर्चा करेंगे, ठीक है, जब उसका पूरा चैप्टर हम पढ़ेंगे इसके बाद का, तो वहां पे आपको समझ में आ गया ये एबिलिटी क्या है, ठीक है। चलो अभी के लिए उसके ऊपर फोकस नहीं करते। तो कहीं ना कहीं ये जो प्रोपोर्शनलिटी आई ना, वो proportionality mu zero upon four pi हमने ले ली। यहाँ पे, वहां पे क्या लिया था, one upon four pi epsilon zero, यहाँ पे हमने क्या लिया, mu zero four pi, mu zero upon four pi, ठीक है, इनटू ये वाले term as it is I into D L into sine theta divide by R square, ठीक है। तो बच्चों कहीं ना कहीं यहां से हमें अब किसी स्मॉल सेक्शन की वजह से किसी कोई पर्टिकुलर पॉइंट पे स्मॉल मैग्नेटिक फील्ड इंटेंसिटी का मैग्नीट्यूड इतना मिल सकता है, इतना मिल सकता है। This is the final magnetic field intensity. Small small टुकड़े की वजह से यहां पे आने वाली स्मॉल मैग्नेटिक फील्ड इंटेंसिटी हम इसको बोल सकते हैं, ठीक है। क्लियर हुआ इतना पॉइंट? चलिए अभी यहां पे इसको बच्चों ये जो हमें मिला ना, ये स्केलार फॉर्म है, ये स्केलार फॉर्म है, ठीक है, इट इज स्केलार फॉर्म. मुझे वेक्टर फॉर्म भी चाहिए, मैंने मैग्नीट्यूड लिखा ना, देखो ना मैग्नीट्यूड, इसीलिए तो मॉड में दिखाया है इसको, तो ये मैग्नीट्यूड इसीलिए मॉड में दिखा है क्योंकि वो स्केलार फॉर्म शो कर रहा है, ठीक है, ये मैग्नीट्यूड दिखा रहा है, ये स्केलार फॉर्म है, लेकिन हमें पता है कि ये तो वेक्टर भी है ना, तो कहीं ना कहीं इसका वेक्टर फॉर्म भी तो बन सकता है। तो what should be the vector form of this magnetic field intensity? अभी तक हमने टोटल तो निकाली ही नहीं है, टोटल तो आपको निकालनी है इंटीग्रेट करके, ठीक है, वो कल देखेंगे, नेक्स्ट लेक्चर में देखेंगे। Current carrying conductor straight wire है तो उसकी वजह से फाइनाइट लेंथ वाला है तो कितनी फील्ड इंटेंसिटी, कितनी मैग्नेटिक फील्ड इंटेंसिटी आती है, इनफाइनाइट लेंथ वाला है तो क्या आती है, रिंग की वजह से कितनी आती है, वो सारी चीजें हम चर्चा करेंगे, ठीक है, नेक्स्ट लेक्चर में। आज सिर्फ इसको ही पढ़ने वाले। तो यहाँ पे मुझे क्या समझ में आया, पहले तो इसको मैं लिख देता हूँ, ये म्यू जीरो है क्या, व्हाट इज म्यू जीरो, इसको मैं यहाँ पे लिखता हूँ, क्या नीचे दिख रहा है क्या, वहां पे कट तो नहीं हो रहा है? हाँ नहीं हो रहा है, अच्छा यहाँ पे नहीं हो रहा, यहाँ पे बहुत सारी स्पेस है तो यहाँ पे लिखता हूँ, ठीक है, यहाँ पे लिखता हूं मैं where ये जो म्यू जीरो है ना बच्चों, म्यू जीरो को बोला जाता है एब्सोल्यूट परमिएबिलिटी, एब्सोल्यूट परमिएबिलिटी ऑफ, मुझे बोलने की जरूरत नहीं है क्योंकि जीरो का मतलब होता है फ्री स्पेस या फिर वैक्यूम, फ्री स्पेस या फिर एयर, ठीक है, एयर मीडियम, ठीक है। चलो, तो ये हो गई absolute permeability of free space. अगर मुझे इसका यूनिट लिखना है ना बच्चों, तो यूनिट भी मैं लिख सकता हूं। यूनिट कहां से बना सकते हैं, देखो यहां से यूनिट बन जाएगा, ध्यान से देखते जाएगा, यहां से यूनिट बन जाएगा। डीबी वेक्टर है ना, डीबी मतलब कि मैग्नेटिक फील्ड जो टेस्ला में मेजर होता है, टेस्ला, इसका यूनिट टेस्ला है। म्यू जीरो का हमें बनाना है तो म्यू जीरो को एज इट इज रखता हूं। फोर पाई का तो कोई यूनिट नहीं होगा, करंट का यूनिट होता है एम्पियर, डीएल मतलब कि लेंथ, उसका यूनिट होता है मीटर, साइन थीटा तो एक वैल्यू देगा तो उसका कोई यूनिट नहीं बनेगा, आर स्क्वायर मतलब कि सेपरेशन बिटवीन दैट टू, तो ये हो जाएगा मीटर स्क्वायर, एक मीटर मीटर छम्मा, तो बोलो यहाँ पे म्यू जीरो कितना आएगा, tesla into metre upon ampere. तो बच्चों यहां से अगर मुझे कोई पूछे कि म्यू जीरो की यूनिट क्या बनेगी, पर absolute permeability of free space की यहां पे यूनिट क्या बनेगी, तो मैं यहां पे इसका यूनिट लिखूंगा, क्या यूनिट लिखूंगा, इसका यूनिट क्या आता है, इसका यूनिट आता है हमारे पास टेस्ला मीटर अपॉन एम्पियर, ठीक है, it is tesla metre upon ampere, clear है, टेस्ला मीटर अपॉन एम्पियर। अगर उसकी वैल्यू की बात करें, अगर इसकी मैं वैल्यू की बात करूं तो ये वैल्यू ना यहां पे हम mu zero upon four pi की वैल्यू लिखेंगे, ध्यान से सुनना, यहां पे हम mu zero upon four pi की वैल्यू लिखेंगे। हम ना बार बार mu zero is equals to four pi into ten to the power minus seven ये वैल्यू ले लेते हैं। एक्चुअल में वो वैल्यू जो भी है ना मेजरमेंट के बाद mu zero upon four pi का वैल्यू हमें मिला था ten to the power minus seven, ठीक है, mu zero upon four pi का वैल्यू हमें मिला था ten to the power minus seven. तो इसीलिए यहां से हम mu zero is equals to four pi को यहां ले जाते और ये वाली वैल्यू बना देते। बाकी रियलिटी में यहां पे ये जो हमने कांस्टेंट लिया था, जैसे कि हमने वहां पे one upon four pi epsilon zero, इसका वैल्यू कितना निकला था, नाइन इंटू, वो अप्रोक्सीमेट वैल्यू है, approximately nine into ten to the power nine लिखा था, ठीक है, it is nine into ten to the power nine लिखा था, के, के कांस्टेंट के, जिसको हमने one upon four pi epsilon zero बोला था, ठीक है। तो उसका वैल्यू यहां पे मान लो कि यह भी, ये भी एक के ही है, कांस्टेंट ही है, it is K times this, और वो के क्या है यहाँ पे mu zero upon four pi, तो इसका value mu zero upon four constant का value ten to the power minus seven निकला था। और हम क्या करते हैं, यहीं से फोर पाई को यहां ले जाते हैं और बोलते हैं कि mu zero is equal to four pi into ten to the power minus seven. हाँ बोल सकते हैं, यह सही ही है, लेकिन हमेशा याद रखो एक्चुअल में ये कांस्टेंट की वैल्यू, ये पूरे कांस्टेंट की value ten to the power minus seven measurement के बाद हमें मिली थी, ठीक है, मेजरमेंट के बाद हमें ये वैल्यू किसकी मिली थी, mu zero upon four pi की, ठीक है। और फिर हम क्या करते हैं, जब भी म्यू जीरो की वैल्यू प्लेस करनी होती है तो हम ये फोर पाई को यहां ले जाते हैं और उसकी वैल्यू ये बना देते हैं। बाकी रियलिटी में ये कांस्टेंट की value ten to the power minus seven है। क्लियर हुआ पॉइंट इतना? चलो, तो ये हो गई बात इसकी। अच्छा, अभी मुझे करना है क्या, अभी मुझे वेक्टर फॉर्म निकालना है, ठीक है।
तो वेक्टर फॉर्म कैसे निकालो, ध्यान से देखो, वेक्टर फॉर्म कैसे निकाल सकते हैं। स्केलर फॉर्म तो हमें मिल चुका है और वेक्टर फॉर्म हमें निकालना है, ठीक है। और यहाँ पे इतनी जगह है, वेक्टर फॉर्म मिल जाएगा। चलो वेक्टर फॉर्म हम वहाँ पे कैलकुलेट कर पाएंगे। तो वेक्टर फॉर्म में कैसे निकालो, अभी ध्यान से देखना, कहीं ना कहीं मुझे यहाँ पे डीएल साइन थीटा दिख रहा है। सो दिस टू टर्म, क्योंकि यहाँ पे मैंने करंट को अभी वेक्टर नहीं माना है, मैंने किसको वेक्टर माना है, लेंथ को वेक्टर माना है। तो this DL is vector for me, ठीक है, ये डीएल का मैग्नीट्यूड है, डीएल इंटू साइन थीटा। सोचो ना बच्चों, यहां पे मैं बोलूं कि A vector cross product with B vector, और इसको मैं लिखना चाहूं तो मैं इसको ए बी साइन थीटा लिख सकता हूं। Assume that that unit vector, unit vector is one, ठीक है। तो यहां पे ए बी साइन थीटा मैं लिख सकता हूं। तो कहीं ना कहीं मुझे यहां पे भी ऐसा कुछ दिख रहा है, देखो I into something into sine theta, इतना तो मेरे पास है, I into something into sine theta, बस मिसिंग क्या है, मिसिंग है B. What should be the value of B over here, ठीक है। बाकी सारा फॉर्मेट मुझे यहां पे दिख रहा है, डीएल साइन थीटा मुझे दिख रहा है, डीएल साइन थीटा यहां पे दिख रहा है। तो ये सॉरी ये डीएल है, सो डीएल साइन थीटा तो मुझे दिख रहा है, मिसिंग है कुछ बी जिसके साथ यहां पे क्रॉस प्रोडक्ट हम बता सकते हैं, ठीक है। तो कहीं ना कहीं क्या मैं इसको मान लूं कि इसका मैग्नीट्यूड, ये ऐसी टर्म होगी जिसका मैग्नीट्यूड वन होगा, क्या मान लो कि मैं ये ऐसी टर्म होगी जिसका मैग्नीट्यूड क्या होगा, वन होगा, ठीक है, जिसका मैग्नीट्यूड क्या होगा, वन होगा। मान सकते कि नहीं मान सकते, सोचो और बताओ। हाँ जी मान सकते हैं। तो यहां पे कुछ ऐसा मुझे यूनिट वेक्टर चाहिए, कुछ ऐसा यूनिट वेक्टर चाहिए जिसका मैग्नीट्यूड वन हो, लेकिन डायरेक्शन कौन सी हो, डायरेक्शन, डायरेक्शन यहां से लेके पी तक की। मान लो कि ये वाला पॉइंट में सी मान लो, ये वाला पॉइंट सी मान लो, तो डायरेक्शन कौन सी दिखा रहा हो, सीपी वाली डायरेक्शन, ठीक है। Unit vector along the direction of CP, ठीक है। अगर ऐसी कोई टर्म मुझे मिल सकती है तो मैं उसको डेफिनेटली यहां पे शो कर सकता हूं, ठीक है। तो मैंने क्या माना, क्योंकि सीपी, पी का सेपरेशन, पी का सेपरेशन आर से डिनोट हो रहा है, और आर भी क्या है, एक लेंथ वेक्टर ही तो है, यस और नो। तो मैं यहां से, क्योंकि आर वेक्टर वो पोजीशन वेक्टर है किसके लिए, पॉइंट पी के लिए, ठीक है। तो कहीं ना कहीं मुझे एक ऐसा यूनिट वेक्टर चाहिए कि जो CP along the CP direction को शो करता हो। तो मैंने यहां पे, क्योंकि सीपी, पी का पोजीशन वेक्टर है आर वेक्टर, तो मैंने उसी के ऊपर फोकस किया और उसी के ऊपर से मैंने यहां पे क्या लिख दिया, आर कैप। यहां पे मैंने क्या लिख दिया, आर कैप, ठीक है। वो आर कैप क्या है, ध्यान से सुनो, आर कैप क्या है, R cap is a directional vector, unit vector along the direction of CP, along the direction of CP. Yes or no? R vector क्या है? R vector is a unit vector along the direction of CP. और आपको पता है वेक्टर के फॉर्म में ये सारी चीजें ना इलेवेंथ में आप पढ़ चुके हो, ठीक है, ये नया नहीं है, पहली बार नहीं देख रहे हो आप, आगे भी पढ़ चुके हो। और what should be the value of R cap, what should be the value of R cap, R cap का वैल्यू क्या हो सकता है, तो आर कैप का वैल्यू आपको पता है, R cap can be written as R vector. क्या होता है, क्या होता है, ये कैसे निकालते हैं unit vector along the direction of CP, तो vector divide by its magnitude से निकालते हैं। यस और नो, इलेवेंथ याद करो, वेक्टर पढ़े होंगे, यस और नो? चलो ठीक है, तो यहाँ पे मैं डीएल साइन थीटा को मैं dl into one sine theta लिख सकता हूं, और यही dl into one sine theta को मैं क्या लिख सकता हूं? Yes, A vector cross R vector, मतलब कि ए की जगह पे यहाँ पे मैं क्या लिखूंगा? डीएल, ठीक है, डीएल इंटू वन, तो ए की जगह पे मैं लिखूंगा dl, dl vector cross product with R cap, और आर कैप का वैल्यू क्या होता है? R vector upon R magnitude of R, ठीक है, R vector upon magnitude of R, जहां पे आर कैप क्या है? आर कैप है unit vector along the direction CP, along the direction CP, और वो पी का, पी का सीपी की डायरेक्शन में यूनिट वेक्टर है ना आर कैप, ठीक है, और पी का पोजीशन वेक्टर क्या है? आर। तो कहीं ना कहीं मैंने आर कैप का वैल्यू कहां से बनाया? R vector upon magnitude of R vector, ठीक है। तो यही सारी बातों को मैं यहां पे जोड़ दूं, यही सारी बातों को मैं यहां पे जोड़ दूं तो मुझे यहां पे इसका वेक्टर फॉर्म मिल सकता है। तो देखो वेक्टर फॉर्म क्या आएगा इसका, इसका वेक्टर फॉर्म क्या आएगा, ध्यान से देखिएगा। Here assume R cap is a unit vector along the direction of CP, ठीक है। सो इसको मैं क्या लिखूंगा? R cap is nothing but equal to R vector upon magnitude of R vector. Magnitude of R vector क्या लिखा जा सकता है? सिंपल आर लिखो ना, सिंपल आर लिखो इसको। मैग्नीट्यूड ऑफ आर वेक्टर क्या लिखेंगे? आर वेक्टर का मैग्नीट्यूड कितना, पोजीशन वेक्टर का मैग्नीट्यूड मान लो कि वो आर है, ठीक है, वो आर है, यहां पे लिखा ना आर, तो वैसे ही इसको आर लिख देते हैं, ठीक है। तो अब मेरे लिए यही मैग्नीट्यूड वेक्टर फॉर्म में क्या आ जाएगा, यही मैग्नीट्यूड वेक्टर फॉर्म में आ जाएगा, ये हो जाएगा mu zero upon four pi which is a constant I into, देखो इसको मैं क्या लिखता हूं, dl vector cross product with R cap. अभी तो आर कैप ही लिखूंगा, ठीक है, उसके बाद आर कैप का वैल्यू प्लेस करूंगा। आई बात समझ में? हम, अरे भाई इसके पहले बताया ना मैंने, dl into one into sine theta, जहां पे वन क्या था, वन मैग्नीट्यूड ऑफ ऐसा वेक्टर जिसका मैग्नीट्यूड वन होता, तो हमने मान लिया वो यूनिट वेक्टर, ठीक है, हमने मान लिया वो यूनिट वेक्टर, ठीक है। तो मैंने dl into one sine theta को मैं क्या लिख सकता हूं अभी, dl into dl cross product with R cap लिख सकता हूं। अरे यार dl cross product with R cap क्या होगा, dl into magnitude of R cap, ये यूनिट वेक्टर होता है तो इसका मैग्नीट्यूड वन होता है इंटू साइन थीटा। तो कहीं ना कहीं डीएल साइन थीटा को हमने रिप्लेस कर दिया यहां से। अभी ये तो यूनिट वेक्टर तो है, लेकिन अगर मैं उसकी वैल्यू प्लेस करना चाहूं तो यूनिट वेक्टर कैसे निकला, assume that R vector is a unit vector along the direction CP, और सीपी की डायरेक्शन में पॉइंट पी का, इसको ओरिजिन पे मान लो पॉइंट पी का जो भी डिस्प्लेसमेंट वेक्टर है, जो भी पोजीशन वेक्टर है, वो क्या है, R cap, sorry R vector है। तो मैं इसका वैल्यू क्या लिख सकता हूं, आपको पता है वेक्टर के फॉर्म में, R cap is nothing but equal to vector upon its magnitude, मतलब कि आर वेक्टर अपॉन आर, ठीक है। तो अभी यही वैल्यू को अगर प्लेस कर देंगे यहां पे तो हमारे पास फाइनली यही आंसर क्या आ जाएगा, it is dB vector is equals to mu zero upon four pi times I into, ध्यान से देखना, डीएल वेक्टर क्रॉस प्रोडक्ट भी, इसकी जगह पे लिखा आर कैप अपॉन आर, तो ये हो गया, sorry R vector upon R, तो ये हो गया आर वेक्टर अपॉन, एक आर स्क्वायर था, एक आर नीचे आ गया, तो ये हो गया टोटल आर क्यूब। तो ये हो गया हमारा वेक्टर फॉर्म, वेक्टर फॉर्म, ठीक है। So this is the vector form of magnetic field, ठीक है, vector form of magnetic field intensity. Clear हुआ ये पॉइंट? क्लियर है? बहुत ही सिंपल है भाई, कुछ भी नहीं है इसमें, बहुत ही सिंपल है। ये अरेंजमेंट बरोबर है ना? हाँ बरोबर है, दिख रहा है क्लियर? ओके, बहुत ही बढ़िया। चलो, सो ये हो गया vector form of this magnetic field. अगर कोई स्केलर फॉर्म पूछेगा तो ये आएगा, अगर वेक्टर फॉर्म पूछेगा तो ये आएगा, ठीक है। क्लियर हुआ ये पॉइंट? क्लियर है इतना पॉइंट? अच्छा, और एक चीज यहां पे देखो ध्यान से, और एक चीज अगर हम यहां पे देखने जाएंगे तो अगर मुझे बोलेंगे, अच्छा पहले वो वाला पॉइंट, पहले वो वाला पॉइंट, सर मतलब वो वाला वो वाला क्या है, ध्यान से देखो। आ, पहले तो ये समझ लो कि ये जो हमें मैग्नेटिक फील्ड इंटेंसिटी मिली, जो Biot जी एंड Savart जी ने जो भी हमें एक्सपेरिमेंट करके दिखा था, वो है किसी स्मॉल सेक्शन की वजह से किसी पॉइंट के ऊपर आने वाले मैग्नेटिक फील्ड इंटेंसिटी थी, छोटी मैग्नेटिक फील्ड इंटेंसिटी थी। अगर मुझे मुझे कोई पूछे कि मुझे ये पूरे करंट कैरिंग वायर की वजह से, पूरे करंट कैरिंग वायर की वजह से मुझे अगर मैग्नेटिक फील्ड चाहिए यहाँ पे, तो उसके लिए मुझे यही वैल्यू को इंटीग्रेट करना पड़ेगा। मतलब कि अगर मुझे कोई पूरे कंडक्टर की वजह से, मान लो कि यहाँ पे मैग्नेटिक फील्ड आ रहा है बी, तो मैं उसको बी की वैल्यू क्या लिखूंगा, यहाँ पे लिखता हूं B is nothing but equal to, ध्यान से देखना, इंटीग्रल डी बी, ये सुनो, तो मुझे पूरी लेंथ के रिस्पेक्ट में इसको इंटीग्रेट करना पड़ेगा, तब जाके मुझे वो वैल्यू मिलेगी। समझ में आ रहा है? क्लियर हुआ इतना पॉइंट? ठीक है, तो इसके लिए मुझे इंटीग्रेट करना पड़ेगा। वो इंटीग्रेशन हमारे ऊपर छोड़ा था, Biot जी एंड Savart जी ने ऐसा बोला था कि भाई हम तो सिर्फ किसी छोटे सेक्शन, ऐसा सेक्शन की जिसकी डायरेक्शन हमें कांस्टेंट दिखती हो, इसीलिए हमने उसको स्ट्रेट लिया, छोटा सेक्शन लिया, बड़ा सेक्शन नहीं लिया, क्योंकि यहाँ पे टेढ़ा मेढ़ा वायर है तो बड़ा सेक्शन लेके जा, लेने जाएंगे तो डायरेक्शन चेंज हो जाएगी। तो इसीलिए उन्होंने ऐसा सेक्शन पसंद किया, छोटा सा है, एकदम छोटा सा, हमने यहाँ पे जूम करके दिखा ताकि आप समझ सको। तो एक छोटा सेक्शन किसी पॉइंट के ऊपर छोटी सी मैग्नेटिक फील्ड इंटेंसिटी दे सकता है, कितनी दे सकता है, इतनी। अगर मैग्नीट्यूड निकालो तो इतनी, और वेक्टर फॉर्म में देखो तो इतनी दे सकता है। ठीक है, ये उन्होंने बताया था, ये इन्होंने बताया था। क्लियर हुआ पॉइंट? अगर आपको पूरे वायर की तरह से, पूरे वायर की वजह से चाहिए यहाँ पे फील्ड इंटेंसिटी, तो आपको क्या करना है भाई साहब, तो अभी ये आपको छोटे टुकड़े की वजह से तो पता है, या तो आप करो हर एक पूरे वायर को हर एक छोटे छोटे टुकड़े में डिवाइड कर दो, हर एक छोटा टुकड़ा कितना देता है ऐसे फाइंड आउट करो वैल्यू और सबको ऐड कर दो, या तो वो वाली मेथड यूज करो, या तो फिर क्या करो, आपको पता है कि छोटा टुकड़ा जितना देता है हर एक टुकड़े, छोटे छोटे टुकड़े अप्रोक्सीमेटली उतना ही देंगे, तो हम उसको सॉल्व करने के लिए इंटीग्रेट कर दे, तो इंटीग्रेट कर दो तो भी आपको पूरे वायर की वजह से यहां पे आने वाली magnetic field, total magnetic field intensity मिल जाएगी। ठीक है, क्लियर हुआ पॉइंट? तो ये हमारे ऊपर छोड़ा था उन्होंने, ठीक है, इन्होंने एक्सपेरिमेंट करके इतना तो दे दिया, अभी बाकी जो भी करना है वो हमें करना है, ठीक है। तो वो देखेंगे हम नेक्स्ट लेक्चर में, जहां पे current carrying straight wire finite length वाला वायर कितनी फील्ड इंटेंसिटी देता है, इनफाइनाइट वायर कितनी दे सकता है, वो सारी चीजें हम वहां पे चर्चा में लेंगे, ठीक है। क्लियर है? चलो, तो ये हो गई बात मैग्नेटिक फील्ड इंटेंसिटी की। अभी उसके थोड़े छोटे-छोटे ऑब्जर्वेशन भी देख लेते हैं, क्योंकि कई बार ना आपको कंपेयर करने को बोलते हैं वो लोग। क्वेश्चन में पूछा जाता है कि compare this magnetic field intensity with the electric field intensity, या फिर मैग्नेटिक फील्ड इंटेंसिटी के फॉर्मूले को इलेक्ट्रिक फील्ड इंटेंसिटी के फॉर्मूले के साथ कंपेयर करो। तब आपको कंपैरिजन पता होना मतलब कि क्या क्या हो रहा है। तो एक पहली चीज यहां पे ध्यान से देखते जाएगा, ध्यान से देखते जाएगा। इलेक्ट्रोस्टैटिक फील्ड की इंटेंसिटी भी अगर देखने जाओ तो वो आर स्क्वायर के इनवर्सली प्रोपोर्शनल है, तो यहाँ पे मैग्नेटिक फील्ड की इंटेंसिटी भी हमें आर स्क्वायर के प्रोपोर्शनल मिली। ये सुनो, वहां पे भी इलेक्ट्रिक फील्ड इंटेंसिटी इनफाइनाइट पे जीरो होती थी, यहां पे भी मैग्नेटिक फील्ड इंटेंसिटी इन्फिनिटी पे जीरो। खैर इसके जीरो होने के बहुत सारे कारण है, वैसे वहां पे भी है, चार्ज की वैल्यू जीरो हो जाए तो वो इलेक्ट्रिक फील्ड इंटेंसिटी जीरो हो जाएगी, ठीक है। यहां पे बहुत सारे कारण है, अगर थीटा जीरो हो जाए तो भी इलेक्ट्रिक फील्ड इंटेंसिटी जीरो हो जाएगी, ठीक है, sorry magnetic field intensity zero. तो यहां पे कारण बहुत सारे हैं, लेकिन हम डिस्टेंस के फॉर्म में मान लो कि एंगल जीरो नहीं लिया है, एंगल जीरो नहीं लिया है तो ऐसे केस में इंफिनिटी पे हमें मैग्नेटिक फील्ड इंटेंसिटी जीरो मिलेगी, है ना। ये हमें जब ऐसे सिमिलैरिटी देखते जाना है, ठीक है। फिर वहां पे देखा था कि charge magnetic sorry electric field intensity provide करता है, फॉर्मूला क्या था, K Q upon R square. तो charge electric field intensity provide करता है। यहां पे आईडीएल कौन है, आईडीएल, ये पूरा कंपोनेंट हमें elect sorry magnetic field intensity provide करता है, ठीक है। सिमिलैरिटी देखते जाओ, पहली सिमिलैरिटी क्या थी, पहली सिमिलैरिटी सोचो सोचो याद करो। तो पहला तो डिस्टेंस, वहां पे भी डिस्टेंस के इनवर्सली स्क्वायर के इनवर्सली प्रोपोर्शनल, तो ये भी डिस्टेंस के स्क्वायर के इनवर्सली प्रोपोर्शनल। दूसरी सिमिलैरिटी हमने क्या देखी, हाँ वहां पे इलेक्ट्रिक फील्ड इंटेंसिटी इंफिनिटी पे जीरो होती थी, तो यहाँ पे भी अगर थीटा अगर हमने मान लिया कि जीरो नहीं है तो यहाँ पे भी electric field intensity sorry magnetic field intensity infinity पे जीरो होगी, ठीक है। डिस्टेंस के ऊपर अगर डिपेंडेंसी देखे तो, ठीक है। फिर वहां पे charge electric electrostatic field provide करता था, यहाँ पे IDL section electrostatic field provide कर रहा है, ठीक है। And the last one is the relation between, relation between, ध्यान से सुनना, relation between proportionality constant of electrostatic field and proportionality constant of magnetic field, ठीक है। इन दोनों के बीच का रिलेशन क्या है, वहां पे क्या लिया था one upon four pi epsilon zero, और यहां पे क्या लिया था mu zero upon four pi. बच्चों इसको ना मैं अलग से यहां पे लिखता हूं, ये जो फोर्थ वाला जो टर्म है ना, रिलेशन बिटवीन, रिलेशन बिटवीन वहां पे इसको कई बार relation between Permittivity of vacuum and relation between permittivity of vacuum and permeability of vacuum का रिलेशन भी बोला जाता है, या फिर आप बोल सकते हो प्रोपोर्शनलिटी कांस्टेंट का भी रिलेशन, ठीक है, जो बोलना है बोल सकते हो। तो मुझे यहाँ पे मतलब कि epsilon zero and mu zero का रिलेशन क्या है वो मुझे निकालना है। बच्चों यहाँ से एक बहुत ही बढ़िया टर्म आपको मिलने वाली है, बहुत ही बढ़िया टर्म मिलने वाली है, ध्यान से देखिएगा, ठीक है, ध्यान से देखिएगा। मैं यहाँ पे लिखता हूँ, एक्स्ट्रा पॉइंट है ये, एक्चुअल में आपको वहीं पे सिमिलरिटी वगैरह में लिखना है। तो बच्चों वहां पे अगर याद है तो हमारे पास आती थी one upon four pi epsilon zero वाली टर्म, और यहाँ पे हमारे पास mu zero upon four pi वाली टर्म। मैंने क्या किया, मैंने रिलेशन निकालने के लिए mu zero and epsilon zero को मल्टीप्लाई कर दिया, ठीक है, mu zero into epsilon zero, या फिर ऐसा समझो, ऐसा समझो कि मैं क्या कर रहा हूं, ये दोनों को मल्टीप्लाई कर रहा हूं, लेकिन कैसे मल्टीप्लाई कर रहा हूं, फोर पाई एप्सिलॉन जीरो को mu zero upon four pi से मल्टीप्लाई कर रहा हूं, ठीक है। So I am multiplying this four pi epsilon zero with the one upon, sorry, mu zero upon four pi, ठीक है, with the mu zero upon four pi. तो जब मैंने इन दोनों को मल्टीप्लाई किया तो ये फोर पाई फोर पाई तो कैंसिल हो गया, तो बचा क्या मेरे पास, बचा क्या मेरे पास, epsilon zero into mu zero, ठीक है। तो मुझे ये देखना है कि mu zero into epsilon zero ये मल्टीप्लीकेशन कितना आंसर दे सकता है, mu zero into epsilon zero ये मल्टीप्लीकेशन मुझे कितना आंसर दे सकता है, जिसको हम बोल सकते हैं mu zero and epsilon zero का रिलेशन, ठीक है। तो mu zero and epsilon zero ये मल्टीप्लीकेशन हमें कितना आंसर दे सकता है, तो वही मैं यहां पे फाइंड आउट करना चाहता हूं। तो मैंने क्या किया, epsilon zero and mu zero का मल्टीप्लीकेशन लिया, epsilon zero into mu zero का मल्टीप्लीकेशन लिया। इन दोनों को अलग करने के लिए मैंने फोर पाई से मल्टीप्लाई कर दिया, तो इसको फोर पाई से मल्टीप्लाई करते हैं four pi epsilon zero, four pi से मल्टीप्लाई एंड डिवाइड किया तो ये हो गया mu zero upon four pi. अभी इसको मैं बोल सकता हूं वन अपॉन, ठीक है, nine into ten to the power nine, ठीक है, four pi epsilon zero, one upon four pi epsilon zero की वैल्यू कितनी आती है, तो nine into ten to the power nine आती है। तो फोर पाई एप्सिलॉन जीरो की वैल्यू कितनी आएगी, one upon nine into ten to the power nine, है कि नहीं, nine into ten to the power nine, ठीक है। तो ये हो गई फोर पाई एप्सिलॉन जीरो की value one upon nine into ten to the power nine and mu zero upon four pi का वैल्यू कितना है, यहाँ पे लिखा है mu zero upon four pi का value ten to the power minus seven, ten to the power minus seven, ठीक है। तो ये हो गया ten to the power minus seven. तो देखो ध्यान से देखो, ये हो गया वन अपॉन, ये हो जाएगा nine into ten to the power nine, ये डिनोमिनेटर में चला जाए तो डिनोमिनेटर में चला जाए तो इसको क्या लिख सकते हैं, नाइन प्लस सेवन, तो ये हो जाएगा sixteen, ten to the power sixteen. इसको ध्यान से देखना बच्चों, इसको ध्यान से देखना। इसको मैं लिखना हो तो ऐसे भी लिख, it is nothing but three into ten to the power eight का होल स्क्वायर, और ये तो हो गया वन अपॉन सी स्क्वायर, ये तो हो गया one upon C square, three into ten to the power eight किसकी वेलोसिटी है भाई, किसकी वेलोसिटी है, स्पीड ऑफ लाइट, It is speed of light, yes और नो। तो कहीं ना कहीं मुझे यह समझ में आया कि स्पीड ऑफ लाइट किसके बराबर होती है, one upon under root mu zero into epsilon zero के बराबर होती है, ठीक है। One upon under root mu zero into epsilon zero के बराबर होती है। हुआ पॉइंट क्लियर? तो अगर मैं बोलूं कि epsilon zero and mu zero का मल्टीप्लीकेशन कितना आता है, तो वन अपॉन सी स्क्वायर के बराबर आता है, यस और नो। अगर मैं सी की वैल्यू निकालना चाहूं, वेलोसिटी ऑफ लाइट या स्पीड ऑफ लाइट बोलो तो क्या होती है, one upon under root mu zero into epsilon zero होती है, यस और नो। तो ये था हमारा फोर्थ ऑब्जर्वेशन। तीन तो बोले थे ना कि वो आर स्क्वायर के, ये भी आर स्क्वायर के ऊपर डिपेंडेंट, आर स्क्वायर से इन्वर्सली प्रोपोर्शनल, वो भी आर स्क्वायर से इन्वर्सली प्रोपोर्शनल, वो भी इन्फिनिटी पे जीरो था, यहाँ पे ये भी इन्फिनिटी पे जीरो हो रहा है, यस और नो। अगर हम थीटा जीरो नहीं माने तो, ठीक है, थीटा जीरो नहीं माने तो, तो बोल सकते हैं। तीसरा, वहां पे चार्ज इलेक्ट्रिक फील्ड इंटेंसिटी देता था, यहाँ पे I dl component magnetic field intensity दे रहा है। चौथा कि अगर मैं इसका प्रोपोर्शनलिटी कांस्टेंट और उसका प्रोपोर्शनलिटी कांस्टेंट दोनों का रिलेशन निकालने जाऊं तो मुझे mu zero into epsilon zero का मल्टीप्लीकेशन कितना मिलता है, वन अपॉन सी स्क्वायर के बराबर मिलता है, ठीक है। तो ये हो गई बात पूरी Biot Savart Law की, जिसका यूज करके हम किसी भी पॉइंट पे due to any current carrying wire या कंडक्टर हम मैग्नेटिक फील्ड इंटेंसिटी निकाल सकते हैं। अभी इसकी अगर डायरेक्शन निकालने की बात आए तो बच्चों डायरेक्शन वैसे ही वो राइट हैंड हमारा पाम रूल जो भी था उसी से आप निकाल सकते हो। क्या करना है, करंट की डायरेक्शन में आपको थंब रखना है, फिंगर्स को जहां पे आपको मैग्नेटिक फील्ड इंटेंसिटी चाहिए उस डायरेक्शन में फैलाना है, तो आपकी जो पाम होगी वो उसकी डायरेक्शन दिखाएगी। तो यही रूल जो हमने वहां पे फोर्स में पढ़ा था, अभी इसकी मैं वापस चर्चा नहीं करूंगा क्योंकि आपको पता है राइट हैंड पाम रूल कैसे आप अप्लाई करते हो। उसके लिए मैंने अलग से डायरेक्शन ऑफ फोर्स के लिए मैंने अलग से वीडियो बनाया ही था, अगर आपको नहीं पता है तो वापस जाओ वहां पे और देख लो राइट हैंड पाम रूल। वहां पे तो दो चार्ज थे ना, तो अलग-अलग, एक पॉजिटिव था एक नेगेटिव था, तो वहां पे right hand and left hand का यूज करके हम उसकी डायरेक्शन को निकालते थे। यहाँ पे तो वो प्रॉब्लम है ही नहीं, ठीक है। करंट की जो डायरेक्शन है एक्चुअल में क्रॉस प्रोडक्ट है डीएल और आर के बीच में, लेकिन हम यही मानेंगे कि डीएल वेक्टर कौन सी डायरेक्शन में होगा, जिस डायरेक्शन में करंट का फ्लो है उसी डायरेक्शन में डीएल वेक्टर होगा, ठीक है। तो हम, हमें करना कुछ भी नहीं, थंब को क्या करना है, करंट की डायरेक्शन में लगाओ, फिंगर्स को जहां पे फाइंड करना उसकी डायरेक्शन में पॉइंट आउट करो, तो आपका जो पाम होगा ना, आपकी पाम, वो आपको मैग्नेटिक फील्ड की डायरेक्शन प्रोवाइड करेगी। मैंने यही बोला था कि एक ही रूल याद करो और फोर्स की भी डायरेक्शन निकालो, मैग्नेटिक फील्ड की भी डायरेक्शन निकालो, ठीक है। तो चलो यहां पे हमारा आज का लेक्चर एंड करते हैं। I hope so कि आपको समझ में आ गया है Biot Savart Law क्या है, ठीक है। तो अगर आपको हमारा वीडियो, वही वाला सेंटेंस वापस रिपीट करते हैं, अगर आपको वीडियो पसंद आता है तो लाइक कर दो, चैनल को सब्सक्राइब कर दो, और आपके ऐसे कोई और बच्चे हैं जो यहाँ पे स्टडी करना चाहते हैं फ्री में, यहाँ पे कोई रजिस्ट्रेशन फी नहीं है, अगर वो NCERT को पढ़ना चाहते हैं तो प्लीज उनको भी बोलो हमारे चैनल पे आए, सब्सक्राइब कर दे, ताकि उनको भी ऐसे वीडियो मिलते जाए, ठीक है। तो मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में, till that enjoy your day, bye bye.